हेलो गाइस, क्या हाल चाल? बढ़िया एकदम। तो मैं mehul शर्मा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने ही YouTube channel chemistry with mehul में। तो आज हम लेके आए हैं class 10 chapter number 2 acid base and salt. अपने हैंड रिटन नोट से ही कुछ जल्दी जल्दी से हम इसको चैप्टर को पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए, पहले हम बात करें एसिड। तो एसिड क्या होता है? तो एसिड की बात करें, ऐसे सब्सटेंस जो कि एक्वस सॉल्यूशन के अंदर एच पॉजिटिव आयन रिलीज करें उसको क्या बोलते हैं? एसिड बोलते हैं। और एसिड क्या होता है? एसिड होता है जो आपको ब्लू लिटमस को ब्लू लिटमस को चेंज कर दे रेड लिटमस में, ब्लू लिटमस को रेड लिटमस में चेंज कर दे, ये कौन होते हैं? एसिड होते हैं। और जब एसिड को टच करते हैं ना, जैसे आपने एसिड है, एसिड को आपने ऐसे टच किया तो क्या होगा, आपको बहुत रफ से वो देता है, कैसा रफ टच देता है। जैसे आप नींबू है, नींबू को कभी टच करिए तो आपको बहुत रफ रफ सा लगेगा, ठीक है। वो क्या है? एसिड है, ठीक है। इसका जो pH है, इसका pH 7 से कम होता है, इसका pH 7 से कम होता है, ठीक है। अब हम बात करें बेस की, तो बेस क्या होते हैं? The substance which turn red litmus to blue, यानी कि ऐसे सब्सटेंस जो कि रेड लिटमस को किसमें चेंज कर देते हैं? ब्लू लिटमस में, ठीक है। और ये पानी के अंदर यानी कि एक्वा सॉल्यूशन के अंदर क्या रिलीज करते हैं? ये एक्वा सॉल्यूशन के अंदर रिलीज करते हैं O H negative ion, O H negative ion release करते हैं। और जब आप इसको टच करते हैं, आपने किसी को टच किया तो क्या होगा, आपको सोपी सोपी सा फील देता है। कैसा? जैसे आपने साबुन को टच किया ना, जैसे साबुन को टच करके आपको सोपी सोपी सा फील होता है थोड़ा, वैसे ही आपको फील क्या होगा जब आप बेस को टच करेंगे, ठीक है। उसके बाद इसका जो pH है वो 7 से ज़्यादा होता है, इसका pH 7 से ज़्यादा होता है। फिर बात करें हम किसकी? salts की। तो salts क्या है? ये आपके न्यूट्रल सब्सटेंसेस होते हैं। salts क्या होते हैं आपके? न्यूट्रल सब्सटेंसेस होते हैं जिसके पास कोई भी चार्ज, जो आपको ये कोई भी जो है कलर को चेंज नहीं करते हैं, ये, ये कोई भी कलर चेंज नहीं करते हैं लिटमस पेपर के अंदर, ठीक है। इनका जो pH होता है वो कितना होता है? इनका pH होता है 7। इनका pH कितना होता है? इनका pH होता है सिर्फ 7। 7 क्या होता है? न्यूट्रल होता है 7, ठीक है। एग्जाम्पल अभी क्या है, जो आपके salts हैं वो एक्वा सॉल्यूशन के अंदर आयंस में टूट जाते हैं। किसमें टूट जाते हैं? आयंस में, यानी कि पॉजिटिव आयन और नेगेटिव आयन, कैटायन और एनायन में आपका टूट जाते हैं। जैसे हम बात करें NaCl की, NaCl को जब पानी में डालते हैं तो क्या टूट जाता है? वो Na पॉजिटिव और Cl नेगेटिव में टूट जाता है, ठीक है। ये कौन होते हैं आपके? salts होते हैं। बात करते हैं indicators की। इंडिकेटर क्या होता है? अच्छा, ये गाड़ी वाला इंडिकेटर नहीं है जो आप समझ रहे हैं, ठीक है, कि जब आपको लेफ्ट मुड़ना होता है तो आपने लेफ्ट का इंडिकेटर दे दिया, राइट मुड़ना है तो राइट का इंडिकेटर, नहीं, ये वो वाला इंडिकेटर नहीं है, ठीक है, वो दूसरा इंडिकेटर है, ठीक है। indicators क्या होते हैं? indicators एक ऐसे टूल हैं, indicators एक ऐसे टूल हैं जो कि आपको बताते हैं कि आपने कोई सॉल्यूशन जो लिया है, आपने जो कोई सॉल्यूशन लिया है वो आपका एसिडिक है या फिर बेसिक है, क्या है, एसिडिक है या फिर बेसिक है, ये कौन बताता है हमें, indicators बताते हैं, ठीक है। कैसे बताते हैं, वो कलर को चेंज कर सकते हैं, ठीक है, स्मेल चेंज कर देते हैं। कैसे कहते हैं, या तो अपने कलर चेंज करते हैं या फिर अपने स्मेल चेंज करते हैं, ठीक है। जैसे हम एग्जांपल की बात करें कुछ indicators की, तो आपका आता है लिटमस पेपर। लिटमस पेपर बहुत ही कॉमन इंडिकेटर है, ये तो आप सब जानते होंगे लिटमस पेपर के बारे में। तो लिटमस पेपर एसिड में जो है, एसिड में क्या दिखाता है, रेड कलर, और बेस में क्या दिखाता है, ब्लू कलर। एक आपका होता है फिनोफ्थलीन। फिनोफ्थलीन भी आपका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडिकेटर आता है। आपने शायद तक कईयों ने इसका नाम सुना होगा और कईयों के लिए पहला आपने पहली बार नाम सुना होगा, पर आगे चल के आपको फिनोफ्थलीन का ही बेसिक आपको यूज़ करना होगा। जब आप अगर chemistry में अगर आप आगे चलते हैं तो उसके अंदर आपको फिनोफ्थलीन का ही बहुत ज़्यादा यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि मैं एक फार्मेसी स्टूडेंट हूँ, ठीक है, तो हमें जो indicators यूज़ करने होते हैं, हमें मेनली क्या यूज़ करना होता है, फिनोफ्थलीन यूज़ करना होता है, ठीक है। तो फिनोफ्थलीन एसिड में दिखाता है कलरलेस, एसिड में कलरलेस होता है और बेस में क्या दिखाता है, पिंक कलर दिखाता है, ठीक है। आपका इसका बेसिक बेसिकली किस चीज़ में यूज़ होता है, आपका टाइट्रेशन में यूज़ होता है। अब टाइट्रेशन क्या होता है वो आप अभी आप छोड़िए, ठीक है, बस आपको बता रहा हूँ मैं कि ये जो है फिनोफ्थलीन जो है किसमें यूज़ होता है, आपका टाइट्रेशन में यूज़ होता है, और एसिड में कलरलेस दिखाता है और बेस में पिंक कलर दिखाता है, ठीक है। फिर बात करें हम एग्जाम्पल ऑफ नेचुरल इंडिकेटर, ये आपके कौन से थे, ये आपके सिंथेटिक इंडिकेटर थे। कौन से थे आपके, सिंथेटिक इंडिकेटर। अब बात करते हैं हम नेचुरल इंडिकेटर की। तो नेचुरल इंडिकेटर में आपका जैसे सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है, टर्मरिक का, हल्दी। हल्दी, ठीक है। जब हल्दी है, जब आपने उसको एसिड में मिलाया तो येलो ही कलर की रहेगी। क्या, किस कलर की रहेगी वो, येलो कलर की रहेगी, यानी कि अपना कोई कलर चेंज नहीं कर रही है वो, ठीक है। कलरलेस नहीं लिखेंगे आप यहाँ पे कि कलर चेंज नहीं कर रहे, कलरलेस नहीं, कलर कौन से कलर की हल्दी, येलो कलर की होती है हल्दी। तो जिस कलर की हल्दी है उसमें कोई कलर चेंज नहीं किया ना उसने, समझे बात, जिस कलर की है उसमें कोई कलर चेंज नहीं किया उसने, येलो का येलो ही है, तो कलर क्या रहेगा एसिड में, येलो, ठीक है। और बात करें बेस में, तो बेस में क्या आता है, डीप रेड, यानी खूनी खूनी लाल सा, जैसे कहीं आपने खून गिरा दिया हो, वो दिखाता है कौन, हल्दी, ठीक है। फिर बात करते हैं हम ऑलफैक्ट्री indicators. कुछ एक ऐसे indicators आते हैं जो कि आपका क्या करते हैं, कलर चेंज नहीं करते। ऐसे इंडिकेटर जो कि आप कलर चेंज नहीं करते, वो क्या करते हैं, अपनी स्मेल को चेंज कर लेते हैं। एसिड और बेसिक मीडियम में अपनी स्मेल को चेंज कर लेते हैं, ठीक है। यानी कि olfactory indicator whose odour is change in acidic and basic medium, ठीक है। जैसे हम बात करें क्लोव ऑयल हो गया, ठीक है, या आपका वेनिला एसेंस हो गया, या आप बात करें अनियन हो गए, ये किसके आपके indicators, ऑलफैक्ट्री इंडिकेटर के एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। अब थोड़ा आगे चलते हैं अब हम। अच्छा, अब यहाँ पे जो चीज़ें आ रही है ना, ये मैं कहूँगा आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेते रहिएगा। क्यों? क्योंकि ये जो है इसमें आपको वैसे तो इसमें से क्वेश्चन बहुत कम पूछा जाता है, ये जो टॉपिक आए हैं इसमें से क्वेश्चन बहुत कम पूछा जाता है, पर कई बार ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं जो कि आपको बच्चों को थोड़ा सा माइंड का डाइवर्ट कर देते हैं, ठीक है। जैसे आप बात करें कि एसिड और बेस reaction विद मेटल, अगर हमने एसिड और बेस की reaction किससे करा दी, मेटल की, तो क्या होगा? याद रखिए जब भी आपने एसिड की reaction या बेस की reaction, एसिड की reaction या बेस की reaction किससे करी आपने, मेटल से, किससे कराई आपने, मेटल से reaction कराई तो क्या मिलता है आपको, आपको मिलता है सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस यहाँ से रिलीज होती है। जैसे हमने बात करी कि आपने एच सी एल की reaction किससे करा दी, आपने आपने एच सी एल की reaction करा दी, जस्ट इमेजिन हमने बात करा कॉपर से, कॉपर से हमने reaction करा दी तो क्या बन जाएगा आपका C O C L, C O C L two plus यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका एच टू गैस यहाँ से बाहर निकल जाएगी, ठीक है। ये हम बात करें कि आपने एच सी एल की reaction किससे करा दी, आपने सोडियम से करा दी तो क्या बन जाएगा एन ए सी एल बन जाएगा, यहाँ से एच टू गैस बाहर निकल जाएगी, ठीक है। ये सब आपके क्या है, किसके एग्जाम्पल्स हैं आपके acid base reaction with metals, ठीक है। अब थोड़ा आगे चलते हैं। अब हम ये आपका एक क्या है, एक्टिविटी है, ठीक है। इसमें क्या बता रहा है कि अगर हमने, देखिए ये एक्टिविटी में आपको क्या दिखा रहा है, रिलीजन और रिलीज ऑफ हाइड्रोजन गैस, कि ये हाइड्रोजन गैस जो है वो पॉप साउंड से फूटती है। जैसे ही आपने उसके सामने एक कैंडल लगाई, हाइड्रोजन गैस जब लिबरेट हो रही है, आपने उसके सामने एक जलती हुई कैंडल लगाई तो जो कैन जो वो है बबल्स होंगे हाइड्रोजन गैस के, वो पॉप साउंड में फूटते हैं, ठीक है। अब दूसरा क्या है कि मेटल कार्बोनेट और मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट से reaction कैसे होती है acids की। तो जब आपने याद रखिए कि आपने कभी भी जब मेटल कार्बोनेट या मेटल बाइकार्बोनेट की reaction एसिड से कराई तो आपको क्या आपको क्या मिलता है, आपको मिलता है सॉल्ट मिलता है, आपको कार्बन डाइऑक्साइड गैस मिलती है और आपको वाटर मिलता है, ठीक है। आपको बेसिकली इसमें कुछ याद नहीं रखना है, आपको बस ये याद रखना है कि मेटल कार्बोनेट या मेटल जो भी आपको बताऊंगा उसके साथ रिलीज होने से क्या मिलता है, और वैसे बेसिकली सबसे हमें क्या मिलता है, सॉल्ट मिलता है। सबसे हमें क्या मिलता है, सॉल्ट मिलता है। इस चीज़ को याद रखिएगा, बस इस चीज़ को याद रखेंगे ना, आपको अब इतना पता है कि सॉल्ट मिलना ही मिलना है, तो आप reaction अपने आप कर सकते हैं। आपको पता होना चाहिए कि बस कार्बोनेट आयन क्या होता है और हाइड्रोजन कार्बोनेट आयन यानी बाइकार्बोनेट क्या होता है। कार्बोनेट क्या होता है, सी ओ थ्री, सी ओ थ्री, और हाइड्रोजन कार्बोनेट क्या होता है यानी कि बाइकार्बोनेट एच सी ओ थ्री। ये होता है आपका हाइड्रोजन कार्बोनेट और कार्बोनेट, ठीक है। ये आपको होता है कार्बोनेट आयन, सी ओ थ्री क्या होता है कार्बोनेट आयन, और हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी बाइकार्बोनेट कौन होते हैं आपके एच सी ओ थ्री, ठीक है। चलिए थोड़ा आगे चलते हैं हम इसमें। जैसे आप यहाँ पे reaction देख सकते हैं, ये क्या है आपका, ये आपका sodium bicarbonate, sodium bicarbonate H C O three आपको दिख रहा है। तो सोडियम बाइकार्बोनेट की reaction जब आपने एसिड के साथ कराई तो क्या मिलता है आपको, सॉल्ट मिला, आपको वाटर मिला और यहाँ से आपकी सी ओ टू गैस यहाँ से रिलीज हो गई है, ठीक है। अब हमें कह रहा है कि अगर आपने एसिड और बेस की reaction ही आपस में करा दी, अगर आपने एसिड और बेस की reaction ही आपस में करा दी तो क्या होता है, यहाँ पर आपकी reaction बनती है neutralisation reaction, neutralisation reaction, neutralise यानी कि न्यूट्रल, न्यूट्रल बन जाएगा। क्या बन जाएगा, न्यूट्रल बन जाएगा, यानी कि क्या हो जाएगा, सॉल्ट बन जाएगा। यानी कि सिंपली बात करें अगर हम, आपने एच सी एल की reaction एन ए ओ एच से करा दी, आपने स्ट्रॉन्ग एसिड की reaction स्ट्रॉन्ग बेस से करा दी, तो क्या मिलता है आपको, आपको मिलता है एन ए सी एल प्लस यहाँ से H two gas, H two बाहर निकल जाता है, ठीक है। आपने जब भी एसिड और बेस की reaction कराएंगे तो आपको क्या मिलेगा, सॉल्ट मिलेगा और आपको पानी बाहर निकल जाएगा, पानी बाहर निकल जाएगा, ठीक है।
अब बात करें अगर हम reaction with metallic oxide with acids, अगर आपने मेटेलिक ऑक्साइड की reaction करा दी तो क्या मिलता है, वही सेम चीज़, आपको सॉल्ट मिलेगा और वाटर मिलेगा, सॉल्ट और वाटर मिलेगा, ठीक है। जैसे आपने बात करी एच सी एल की reaction आपने कॉपर ऑक्साइड से कराई तो क्या मिलता है आपको, सी ओ सी एल टू मिलता है और हाइड्रोजन गैस यहाँ से बाहर निकल जाती है, ठीक है। ये है आपका। थोड़ा आगे चलते हैं अब हम। अब नॉन मेटल से क्या होगा, तो नॉन मेटल से भी आपको सेम है, सॉल्ट मिलेगा और वाटर मिलेगा, ठीक है, सॉल्ट और वाटर मिलेगा, ठीक है, सेम ही है सारी reaction है लगभग आपकी, ठीक है। तो हम यहाँ पे चलते हैं थोड़ा सा अपना जो मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है वो आता है आपका pH. क्या आता है आपका, pH. तो pH से आपके क्वेश्चन बनते हैं, pH से आपके क्वेश्चन जरूर बनते हैं। तो जो pH वाला टॉपिक है वो देखिए जल्दी से हम चैप्टर को बस खत्म ही करने वाले हैं अब हम, ठीक है। वैसे चैप्टर बहुत बड़ा है ये, पर मैं इसको हमने जल्दी जल्दी किया है जिससे आपको समझ आ जाए, ठीक है। बाकी अगर आपको notes चाहिए तो मैंने notes आपको जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है, वहाँ से आपको notes मिल जाएंगे, बिल्कुल फ्री हैं वो notes, ठीक है। आप वहाँ से notes को पढ़ सकते हैं। आपको ट्वेल्थ क्लास, माफ करिए टेंथ क्लास में बोर्ड्स में बहुत आसानी होने वाली है, ठीक है। तो pH क्या होता है, तो pH क्या होता है कि pH एक स्केल है जो कि मेजर करता है हाइड्रोजन आयन को, हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन को मेजर करता है कि किसी भी सॉल्यूशन के अंदर कितने ज़्यादा मात्रा में हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट है, कितनी ज़्यादा मात्रा में हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट है, वो कौन दिखाता है हमें, pH दिखाता है, ठीक है। तो pH क्या है, जो pH है जिसमें P क्या है, पोटेंस, यानी कि पोटेंस यानी कि पावर, और H क्या होता है, हाइड्रोजन, यानी कि pH की फुल फॉर्म क्या हो गई, pH क्या होता है, powerofhydrogen, powerofhydrogen, pH क्या होता है, powerofhydrogen होता है, ठीक है। तो जो pH वाला है अब टॉपिक, ठीक है, क्योंकि अब यहाँ पे video बहुत बड़ी बनने वाली है, तो इतनी बड़ी video मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं इतनी बड़ी video अपलोड करूँ। क्यों, इससे जो है आपके लिए भी दिक्कत होती है, क्योंकि आपको फिर ऐसा लगता है कि चैप्टर बहुत बड़ा है, पर असल में चैप्टर इतना बड़ा है नहीं ये वाला, ठीक है। असल में इतने बड़े चैप्टर है नहीं ये वाले, इसलिए मैं आपको छोटी छोटी video डालता हूँ जिससे आपको देखने में भी आसानी हो जाती है, और मैं थोड़ा जल्दी जल्दी भी बोल देता हूँ जिससे कि video थोड़ी और छोटी बन जाए, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको अभी तक जितना पढ़ा है आपने, जितना आपने अभी तक पढ़ा है उतना आपको समझ आ गया होगा। और दोबारा आपको बताता हूँ, अगर आपको notes चाहिए तो मैंने notes डिस्क्रिप्शन में सेंड कर रखी है लिंक, आप वहाँ से notes को ले सकते हैं, ठीक है। आपको बहुत मदद करने वाले हैं ये, बहुत ज़्यादा मदद करने वाले हैं आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है। आपको बार बार मैं बोल रहा हूँ कि आप इस notes को ले लीजिए, बिल्कुल फ्री है notes ये वाले, बिल्कुल फ्री हैं। आपको खाली लिंक पे क्लिक करना है, वहाँ पे आपको मेरी जो वेबसाइट है वो खुलते आएगी, आप वहाँ से सिर्फ पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, आपको वहाँ पे सारे notes आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आपको बस लास्ट में आपको मैं एक ही चीज़ बोलता हूँ, अगर आपको video अच्छी लगी है तो video को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं आपको अगली video में, तब तक के लिए गुड बाय।